Hi guys, welcome to Dip Electronics lab. So guys, आज हमारे पास एक LED TV का मदरबोर्ड है जिसका नंबर है TPV56PV832। तो बहुत सारे लोग पूछते हैं कि अगर हम किसी दूसरे टीवी का मदरबोर्ड किसी दूसरे टीवी में अगर install करना है तो हमें कौन कौन सा चीज़ के ऊपर ध्यान में रखते हुए हमें लगाना होगा। तो इसी के ऊपर आज बात करेंगे कि हमारे पास ये जो मदरबोर्ड है जो कि कॉम्बो बोर्ड है, इसी के अंदर ही बैकलाइट और पावर सप्लाई सारे कुछ अवेलेबल है, इसी को बोला जाता है कॉम्बो बोर्ड। तो इस बोर्ड को आप कहां कहां पे इस्तेमाल कर सकते हो, या इस टीवी का अगर पैनल ख़राब हो चुका है और अगर आपको नया पैनल install करना है तब आपको कौन कौन से चीज़ के ऊपर ध्यान में रखना होगा। तो चलिए हम देख लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, उसके बाद चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। तो गाइस, सबसे पहले किसी और टीवी में अगर इस बोर्ड को install कर रहे हो या इसके बोर्ड के अंदर आप नया पैनल install कर रहे हो जो ओरिजिनल पैनल था उसको रिप्लेस करके, तो सबसे पहले आपको ध्यान में रखना होगा कि इस बोर्ड से हमारे जब पैनल में जो वोल्टेज आएंगे वो जो पावर सप्लाई है वो कितने वोल्टेज यहाँ से आउटपुट होंगे और आपका जो पैनल है वो कितने वोल्ट का है। तो फिलहाल हमारे पास इस नंबर का बोर्ड के अंदर यहाँ से 12 वोल्ट आउटपुट होती है, तो इसके अंदर आप सिर्फ और सिर्फ 12 वोल्ट का ही पैनल आप install कर सकते हो। अगर आपके पास 5 वोल्ट का या 3.3 वोल्ट का पैनल है तब आप इसको इस्तेमाल नहीं कर पाओगे, क्योंकि इस बोर्ड के अंदर ऐसा कुछ भी फीचर्स नहीं है जो कि आप वोल्टेज को कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो इसलिए आपको ध्यान में रखना होगा। और अगर आप इसी के अंदर ही 5 वोल्ट या 3.3 वोल्ट मतलब पैनल को install करना चाहते हो तो आपको थोड़ा सा एक मॉडिफाई करना होगा। वो क्या है कि किसी भी करके यहाँ पे जो पावर सप्लाई का जो पॉजिटिव पावर सप्लाई का वोल्टेज सोर्स है जो कि आउटपुट होती है यहाँ से, तो यहाँ पे आपको 5 वोल्ट देना होगा इसको डिस्कनेक्ट करके। यानी कि अगर आप पीछे देखोगे ये जो 1 2 3 नंबर का जो पिन है ये हमारा पॉजिटिव पावर सप्लाई के लिए जो कि 12 वोल्ट है, आपको इसको कट करके यहाँ पे आपको 5 वोल्ट देना होगा मॉडिफाई करके। अगर ये पॉसिबल है, आप अगर कर सकते हो तो ये पॉसिबल हो जाएंगे। उसके बाद आपको दूसरी जो ध्यान में रखना होगा वो कि पैनल रेजुलेशन, जो कि हमारे पास इस बोर्ड के ऊपर यहाँ पे जो बायोस आईसी लगा हुआ है, प्रोग्रामेबल जो आईसी है वो सभी टीवी के बोर्ड के अंदर होते हैं, चाहे वो यूनिवर्सल बोर्ड हो, चाहे वो एंड्रॉयड बोर्ड हो, चाहे वो कोई भी किसी तरीके का LED TV या LCD TV का बोर्ड है, सभी के अंदर एक बायोस आईसी या प्रोग्रामेबल आईसी होता है। तो उसके अंदर आपको पैनल के हिसाब से, रेजुलेशन के हिसाब से आपको software install करना होगा। जैसे कि आपने यहाँ पर देखा कि इस बोर्ड का जो नंबर है V56PB832, तो इसी नंबर का आपको सारे फुल HD, non HD जो मतलब जितने भी रेजुलेशन का पैनल आते हैं सारे रेजुलेशन का software आपको मिल जाएंगे। तो अगर आपको कहीं पे ना मिले तो नीचे मेरा Telegram ग्रुप का लिंक दे दूंगा, वहाँ पे आके ज्वाइन करके आप अपना जो हिसाब से software डाल के आप install कर सकते हो। यानी कि आप जो नया पैनल या किसी अन्य टीवी में आप इस बोर्ड को इंस्टॉल करना चाहते हो तो बहुत ही आसानी से कर पाओगे। तो ये था गाइस कुछ, ये जो दो चीज़ है इन दोनों चीज़ को ही आपको ध्यान में रखना होगा। उसके बाद आपको तीसरी जो ध्यान में रखना होगा कि आपके पैनल के डेटा शीट के हिसाब से ये जो LVDS signals होते हैं सारे यहाँ पे, वो दोनों के अंदर मैच कराना होगा। मार्केट में इस तरह की को जो LVDS cable आपको मिल जाती है, तो अगर आपको लगे कि हमारे जो पैनल के हिसाब से इस बोर्ड के अंदर एक ही तरीके का LVDS cable निकल रही है, जहाँ पे जितना वोल्टेज निकलना चाहिए वही निकल रही है, तो डायरेक्टली आप कनेक्ट कर सकते हो। या अगर आपको लग रहा होगा कि हमें कुछ चेंजेस करने होंगे वोल्ट LVDS signals के, जो भी कुछ चेंजेस करने होंगे, तो आप बहुत ही आसानी से चाहे आप यहाँ से निकाल के आप कर सकते हो या आप यहाँ से निकाल के कर सकते हो। तो ये जो मैंने तीन चीज़ें आप लोगों को बताया, इन तीन चीज़ों के ऊपर आपको बहुत ही ध्यान देना होगा जब आप किसी और टीवी का मदरबोर्ड किसी और टीवी में install करोगे तब, या आप किसी टीवी के अंदर नया पैनल install कर रहे हो, तो इस तीन चीज़ों के ही ऊपर आपको ध्यान देना होगा। तो जो लोग इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाने के लिए रिक्वेस्ट कर रहा था, उन सारे लोगों को मन में जो डाउट था वो क्लियर हो चुका होगा। तो अब आप हमें बता सकते हो कि किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए, तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हो कि इस टॉपिक पर वीडियो बनाइए, तो जितना जल्दी हो सके मैं आप लोगों को वीडियो बना के डाल दूंगा। और अगर आपको software की ज़रूरत होगी तो नीचे मेरा Telegram का लिंक दिया हुआ है, उस Telegram ग्रुप में ज्वाइन होके आप जो अपने हिसाब से जो software है download करके आप बोर्ड के अंदर install कर पाओगे। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक he कर दीजिएगा। तो हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.